हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है झारखंड में भारत छोड़ो आंदोलन पर एक निबंध लिखें अथवा में है भारत छोड़ो आंदोलन में पलामू, हजारीबाग एवं सिंहभूम जिलों की भूमिका का वर्णन करें। 1942 ईस्वी में महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया। झारखंड में लोग बहुत बड़े पैमाने पर इस आंदोलन में शामिल हुए। जगह जगह पर हड़ताल हुई, जुलूस निकाल गए, प्रदर्शन हुए और आवागमन एवं संचार के साधनों को नष्ट किया गया। चौदह अगस्त को रांची जिला स्कूल के निकट जुलूस के रूप में निकले हुए कुछ विद्यार्थियों को बंदी बनाया गया, जिनको बाबू सहित रांची के कई नेता जैसे देवेंद्र कुमार, गणपत खंडेलवाल, लॉर्ड महाराज, मथुरा प्रसाद, गंगा महाराज और गोविंद भगत बंदी बनाए गए। नर्मदा हाई स्कूल लोहरदगा के लड़कों ने स्कूल के हाते में राष्ट्रीय झंडा फहराया। गुमला थाना पर भी राष्ट्रीय ध्वज फहराने की कोशिश की गई। गुमला में हड़ताल हुई और जुलूस निकाला गया। सोलह अगस्त को कुछ विद्यार्थी जेल के निकट एकत्रित होकर नारे लगाने लगे। जेल के राजनीतिक कैदियों ने भी उनका साथ दिया। शालिग्राम अमवाल और मोतीलाल अमेठिया ने एक बॉर्डर को दबोच लिया और जेलर से हाथापाई की। पुलिस की सहायता से कैदियों को शांत किया गया। सत्रह अगस्त को रांची शहर में एक विशाल जुलूस निकाला। इसे सैनिकों की सहायता से तितर बितर किया गया। जिला कांग्रेस कमेटी के कोषाध्यक्ष शिव नारायण मोदी को बंदी बना लिया गया। टाटी सिलवे और नामकुम के बीच टेलीफोन और टेलीग्राफ की लाइनें काटी गई। अठारह अगस्त को टाना भगतों ने एक दले ने विशुनपुर थाना को जलाया। उसी दिन बुंडू में हड़ताल हुई। उन्नीस अगस्त को ओरमांझी थाना के निकट तार काटी गई। बाईस अगस्त को राहे में हड़ताल हुई। उसी दिन इटकी तथा टांगरबसली के बीच रेल की पटरी उखाड़ी गई। उसी दिन पीसी मिश्रा पकड़ लिए गए। सरकार ने दमनात्मक कार्रवाई के साथ साथ कुछ प्रभावशाली लोगों को अपनी ओर मिलाने का प्रयास किया, फिर भी आंदोलन चलता रहा। अट्ठाईस अगस्त को रांची शहर की बिजली काटी गई। तीस अगस्त को बालकृष्ण स्कूल के रजिस्टर जलाए गए। नवंबर 1942 तक रांची जिला में प्राय लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। इनमें प्रमुख थे बिमल दास गुप्त, सुनील कुमार राय, डॉक्टर यदुगोपाल मुखर्जी, केशव दास गुप्त, राम रक्षा उपाध्याय, नारायण जी, सत्यदेव साहू तथा नंदकिशोर भगत। नारायण दत्त लाहिरी को 10 अगस्त को ही गिरफ्तार किया जा चुका था। हजारीबाग में आंदोलन का श्री गणेश 11 अगस्त को हुआ। श्रीमती सरस्वती देवी के नेतृत्व में एक जुलूस निकला। दो दिन के बाद उत्तेजित जनता ने डाकघर, यूरोपियन क्लब, लाल कंपनी तथा डिप्टी कमिश्नर की अदालत में तोड़फोड़ की। इस जिले में सबसे अधिक राजनीतिक चेतना अभ्रक की खानों में काम करने वाले श्रमिकों में थी।
उन्होंने झुमरी तिलैया में जुलूस निकाला। डाकघर, रेलवे स्टेशन तथा शराब भट्ठी में लोगों ने तोड़फोड़ की। डोमचांच की जनता ने भी एक जुलूस निकाला। इस जुलूस पर गोली चली जिससे दो व्यक्ति मारे गए तथा बाईस घायल हुए। कई स्थानों में चौराहों पर लोगों को नंगा कर पीटा गया। कई लोग जेलों में शहीद हो गए। बड़ी बड़ी कंपनियों के मालिकों तथा कई जमींदारों को भी प्रताड़ित किया गया। हजारीबाग में महफिज खाना को जलाने की कोशिश की गई। गिरिडीह में भी टेलीफोन तथा आवागमन के साधनों को नष्ट किया गया। वहां चंद्र प्रसाद, वासुदेव प्रसाद, राजन सिंह, अजीत कुमार नाग तथा जगन्नाथ सहाय। चतरा में रामानुग्रह प्रसाद, मांगू गंझू, मोहम्मद हई तथा शालिग्राम सिंह पकड़े गए। कोडरमा में तो कुछ पुलिसवाले भी आंदोलनकारियों से मिले हुए थे। तिलैया में एक सौ तेरह लोग बंदी बनाए गए। डुमरी में अनंतलाल, कारूराम, दुखन मोची, काली मोची, बासन सोनार तथा मोतीराम को बंदी बनाया गया। डोमचांच में विष्णु मोदी, टंडवा में उपेंद्र प्रसाद, सतगावां में बृजनंदन प्रसाद, धनबाद में पुनीत राय, लेखाराम, नारायण मोदी, शनिचर तेली, बंसी मोदी, दशरथ मोदी, महावीर मोदी, झगड़ू कसेरा, चंदू उठेरा, पोखन राम सोनार, नरसिंह मारवाड़ी, अशर्फी सिंह, शिवनारायण सिंह और लक्ष्मी नारायण सिंह पकड़े गए। टाटा नगर में मिल मजदूरों की दुकानदारों तथा सामान्य नागरिकों ने दस अगस्त को पूर्ण हड़ताल का आयोजन किया। पंद्रह अगस्त को M K Ghosh, M John, M N Banerjee, Treta Singh तथा टी पी सिन्हा पकड़ लिए गए। चक्रधरपुर तथा चाईबासा में चौदह तथा सोलह अगस्त को हड़ताल रही। सत्रह अगस्त को टाटा नगर में एम डी मदन की गिरफ्तारी हुई। तीस अगस्त की रात में भी अनेक गिरफ्तारियां हुई। लोगों पर मशीनगनों से गोलियां दागी गई। फलस्वरूप इकतीस अगस्त को जमशेदपुर में पूर्ण हड़ताल रही। रामानंद तिवारी के नेतृत्व में पुलिस ने विद्रोह किया और नेताओं सहित तैंतीस पुलिसकर्मियों को हजारीबाग जेल भेज दिया गया। तीन से ग्यारह सितंबर तक रामचंद्र पालीवाल तथा नैयर के नेतृत्व में सफाई कर्मियों की हड़ताल हुई। पंद्रह सितंबर को मुसाबनी में सीपी राजू, रेमो गंगैया के बस्तीन तथा अदल नामक श्रमिक नेता पकड़े गए। सत्रह सितंबर को घाटशिला के मद्रासी तथा उड़िया श्रमिकों ने जुलूस निकाला। सत्यानंद गोपाल, बी एन मिश्रा, सुरेश कुमार मिश्रा, श्याम सुंदर पटनायक स्वामी तथा शी मजू मोहम्मद को जेल भेज दिया गया। पलामू में आंदोलन का काफी जोर रहा। आंदोलन के सिलसिले में अनेक गिरफ्तार किए गए, जिनमें महावीर वर्मा, अधुवंश सहाय, गौरीशंकर ओझा, राजेश्वरी सरोज दास, अधुनंदन तिवारी, देवराज तिवारी तथा जगनारायण पाठक प्रमुख थे। रंका, रामगंटा, चीनिया, पेस्का, मंडरिया तथा भवनाथपुर में शराब भट्टियों में आग लगा दी गई। डाल्टनगंज के प्रमुख डाकघर में आग लगाने तथा तोड़फोड़ की घटना हुई। सिंगसिंगी, हैदरनगर तथा कोमांडी में रेल लाइन उखाड़ी गई। अनेक स्थानों में दूरभाष व्यवस्था को नष्ट किया गया। बाहरी दुनिया से पलामू का संपर्क टूट गया। पलामू में पुलिस की गोली लाठी से ग्यारह व्यक्ति मारे गए। वस्तुतः पलामू के लोग इस क्रांति के लिए पहले से ही तैयार थे। अधुवंश सहाय, गणेश प्रसाद वर्मा, गौरी शंकर ओझा, राजेश्वरी सरोज दास, मिथिलेश कुमार सिन्हा, राजकिशोर सिंह, भुवनेश्वर चौबे, वाचस्पति त्रिपाठी, बसावन सिंह, भागीरथी सिंह खरवार पहले से ही लोकमत बना रहे थे। पलामू में आंदोलन की शुरुआत ग्यारह अगस्त को हुई। भरतमल, नारायण साव तथा रामेश्वर तिवारी को तत्काल पकड़कर छह मास की सजा दी गई। जपला सीमेंट फैक्ट्री के मिथिलेश कुमार सिन्हा पकड़े गए। तेरह अगस्त को विद्यार्थियों का विशाल जुलूस निकला। गजेंद्र प्रसाद, नंदलाल प्रसाद, दशरथ राम, राम अवतार राम, रघुनाथ अग्रवाल और महावीर प्रसाद को बंदी बनाया गया। आंदोलन जिला मुख्यालय तक सीमित नहीं था। भवनाथपुर में दो सौ लोगों ने एक भट्टी को नष्ट कर दिया। महुआटांड़ थाना को लूटने की कोशिश की गई। गढ़वा हाई स्कूल से ब्रिटिश सम्राट तथा रंका राजा के चित्र उतार दिए गए। लेस्लीगंज तथा उंटारी में कुछ लोग पकड़े गए। सत्रह अगस्त को डाल्टनगंज डाकघर के निकट तोड़फोड़ में लगे दिकवा कौरिया, बोकारो उरांव, करीमन खरवार, जानकी खरवार, राम खेलावन सिंह, साधु महतो, सेवक महतो, गंगा चमार, भरत सिंह, कमलेश्वर प्रसाद अग्रवाल, शिव प्रसाद साहू, वैद्यनाथ तिवारी, कृष्णनंदन सहाय, सुखदेव सहाय तथा जवाहर शाह पकड़े गए। लातेहार में अठारह अगस्त को जुलूस निकला। उसी दिन डाल्टनगंज में विष्णु प्रसाद गनोरी सिंह को एक वर्ष की सजा मिली। उन्नीस अगस्त को प्राय दो सौ आंदोलनकारी धनुष प्रसाद सिंह के नेतृत्व में लेस्लीगंज थाना में घुस गए। धनुष प्रसाद सिंह, बिंदेश्वर राम, रामवृक्ष दुसाध, विश्वनाथ ठाकुर, जनक सिंह और महादेव सिंह को छह मास की सजा मिली। बीस अगस्त को उंटारी क्षेत्र में साधो साव, धर्मजीत पांडे, रामविलास पांडे, गुलाब सिंह तथा लक्ष्मण सिंह पकड़े गए। इक्कीस अगस्त को राजकिशोर सिंह सहित विजय शंकर प्रसाद, रामचंद्र प्रसाद, मथुरा प्रसाद, कृष्ण मोहन त्रिवेणी तिवारी, महावीर राम, सुरेश प्रसाद, हरिराम तथा रामनारायण राम पकड़े गए। चौबीस अगस्त को पुनः लेस्लीगंज में कई लोग पकड़े गए। छब्बीस अगस्त को उंटारी में भुवनेश्वर प्रसाद, कपिलनाथ गुरो साव, नकछेदी कहार, दुलारचंद प्रसाद और सरयू पांडे को बंदी बनाया गया। मनातू पथरा चैनपुर की भट्टियों को तीस अगस्त को जला डाला गया। इस क्रम में गणेश प्रसाद कमलापुरी, रामटहल गुप्त, बीरेश्वर साव, रामवृक्ष प्रसाद, सुदामा प्रसाद, बद्री नारायण, मनमोहन खरवार, लक्ष्मण साव, राम रेखा साव, ननकू सिंह, दिकतार सिंह, रामकिशुन साव तथा डोमन साव गिरफ्तार किए गए। इकतीस अगस्त को गोरे सिपाहियों ने हुसैनाबाद हाई स्कूल भवन पर से कांग्रेस का झंडा बलपूर्वक उतार दिया। इससे इलाके में उत्तेजना फैली। गढ़वा में छात्रों को नंगा कर पीटा। इस दुष्कृत्य के लिए उत्तरदायी अधिकारी का तबादला किया गया। अजमत खान, ठाकुर भोलानाथ सिन्हा और रंका राजा गिरिवर नारायण सिंह सरकार को सहायता कर रहे थे। एक सितंबर को लातेहार पुलिस ने गिरजानंद सिंह को गिरफ्तार किया। उन्हें एक वर्ष की सजा हुई। उसी दिन एक भीड़ ने बरवाडीह भट्टी पर हमला किया। अगले दिन गढ़वा तथा गढ़वा रोड के बीच भी सड़क काट दी गई। उसी दिन चांदो की भट्टी तथा लेस्लीगंज थाना पर हमला हुआ। सात सितंबर को लेस्लीगंज पुलिस ने बिफई भगत को बंदी बनाया। रंका स्कूल के छात्रों ने ग्यारह सितंबर को लातेहार भट्टी में आग लगी। बारह सितंबर को लातेहार को टाना भगतों ने चंदवा थाना भवन पर झंडा फहराया। पंद्रह सितंबर को लातेहार में हीरा साव और दो छात्र गिरफ्तार हुए। अट्ठाईस सितंबर को डाल्टनगंज में पांच विद्यार्थी गिरफ्तार हुए। चार अक्टूबर को डाल्टनगंज में बंदी बनाया गया। उन्हें डेढ़ वर्ष की सजा मिली। उन्नीस अक्टूबर को काजी साद सैयद तथा गणेश प्रसाद वर्मा पकड़े गए। व नवंबर के अंत तक बचे खुचे नेतागण भूमिगत हो गए। स्पष्ट है कि उपर्युक्त आंकड़ों में कई भूलें हैं, जैसे रांची में मृतकों और घायलों की संख्या शून्य होना, मानभूम में नजरबंद, गिरफ्तार तथा दंडित लोगों को संख्या शून्य होना, सिंहभूम में मृतकों तथा घायलों की संख्या शून्य दिखलाया जाना। भारत छोड़ो आंदोलन के समय संथाल परगना की उद्वेलित हुआ। हड़तालों एवं जुलूसों का तांता लगा रहा। देवघर में विनोदानंद झा के नेतृत्व में सभा हुई। इसे पुलिस ने भंग किया। गोड्डा कचहरी पर तेरह अगस्त को राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया। तेरह चौदह अगस्त को रेल की पटरियां, सिग्नलों, तार एवं टेलीफोन लाइनों को स्पर्श किया गया। मधुपुर, जसीडीह और देवघर में सरकारी भवनों को क्षति पहुंचाई गई। पंद्रह अगस्त को संथाल परगना के उपायुक्त के देवघर पहुंचने पर भी वहां आंदोलन चलता रहा। दुमका में उपायुक्त के कार्यालय पर कांग्रेस का झंडा फहराया गया। भारत सुरक्षा अधिनियम के तहत कई जन बंदी बनाए गए। सत्रह अगस्त को महिलाओं और छात्रों पर डंडे बरसाए गए। दो महिलाओं समेत सत्रह लोगों को गिरफ्तार किया गया। फिर भी थानों और डाकघरों पर कांग्रेसी ध्वज फहराए गए। कई जगह फौज ने गोलियां चलाई। संथाल एवं पहाड़िया बड़ी संख्या में आंदोलन में शामिल हुए। पच्चीस अगस्त को उन्होंने अलुबेरा में डाक बंगला एवं वन विभाग के भवनों को जलाया। दूसरी ओर आंदोलनकारियों पर मुकदमे चलाने के लिए विशेष फौजदारी अदालतें स्थापित की गई। मधुपुर, गोड्डा, राजमहल और जामताड़ा में फौज भेजी गई।
एक विशेष फौजी टुकड़ी दुमका पहुंची। इसमें तोपखाना भी शामिल था। गोलीबारी में त्रिगुणानंद खवारे मारे गए। विनोदानंद झा, गौरीशंकर डालमिया और छविलाल झा को पकड़ लिया गया। वस्तुतः जिला में आठ सौ नब्बे लोग पकड़े गए। इनमें पाँच सौ अट्ठासी लोगों को सजा दी गई। चार लोगों को कोड़ों से पीटा गया। उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में दमन चक्र थोड़ा धीमा हुआ। द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति तक यहाँ भी अधिकांश राजनीतिक बंदियों को मुक्त कर दिया गया। झारखंड में भारत छोड़ो आंदोलन से संबद्ध एक विशेष बात यह थी कि राष्ट्रीय स्तर के कई नेताओं को हजारीबाग जेल में लाकर बंद किया गया था। उसी जेल में से नौ नवंबर उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी की रात जयप्रकाश नारायण अपने पांच साथियों के साथ निकल भागे थे। भागने वालों में रामानंदन मिश्रा, योगेंद्र शुक्ल, सूरज नारायण सिंह, गुलाबी सोनार और शालिग्राम सिंह शामिल थे। जयप्रकाश नारायण को पकड़ने की सारी कोशिश बेकार गई थी। इस घटना के बाद रामनारायण सिंह, कृष्ण बल्लभ सहाय तथा सुखलाल सिंह को हजारीबाग जेल से हटाकर भागलपुर जेल भेज दिया गया। उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी तक उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी का भारत छोड़ो आंदोलन प्रायः समाप्त हो गया। बाईस अगस्त उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी को वाचस्पति त्रिपाठी की गिरफ्तारी झारखंड में इस आंदोलन से संबद्ध प्रायः अंतिम घटना थी। उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी तक प्रायः सभी नेतागण जेलों से छोड़ दिए गए। संविधान सभा तथा प्रांतीय प्रतिनिधि सभाओं के लिए जो चुनाव हुए उनमें झारखंड में कांग्रेस को बहुत बड़ी सफलता तो नहीं मिली, लेकिन क्षेत्रीय दलों की सफलता सीमित ही थी। इस तरह उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी का वर्ष आया और देश के इन भागों की तरह झारखंड भी स्वतंत्र हुआ। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में झारखंड की देन गांधी युग में भले ही चमत्कारी नहीं जान पड़ती हो, लेकिन अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक की अवधि में झारखंड की जनजातियां इन लोगों के साथ मिलकर सरकार के प्रति अपना विरोध कई आंदोलनों के रूप में व्यक्त करती रही, जिसकी अंतिम भारतीय स्वतंत्रता के रूप में हुई। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।